अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ अपनी Aftar की रूटीन जो है ना वो शेयर करूँगी। सबसे पहले जो है ना वो यहाँ पे मैं ऑरेंज जूस जो है वो बना के फ्रिज में रख लूँगी ताकि थोड़ा सा ठंडा हो जाए। पता नहीं अजीब सा मौसम चल रहा है, ना ठंडा ठंडा खाया पिया जा रहा है, ना गर्म खाया पिया जा रहा है, अजीब सा मौसम चल रहा है। वैसे हमारे यहाँ हमारे घर में अभी सर्दी है, जैसे आप लोग देख सकते हैं कि मैंने अभी भी स्वेटर जो है ना वो पहना हुआ है। अच्छा जी, ऑरेंज जूस जो है अगर आपके पास इस तरह का जग नहीं है तो आप एक शीशे का ग्लास लेके उसको उल्टा करके इस तरह ऊपर प्रेस करेंगे ना ऑरेंज को हाफ हाफ कट करके, तो उसका भी बड़े अच्छी तरह से ना लेमन सॉरी यार लेमन ही कही जा रही हूँ, ऑरेंज जूस बन जाएगा। और ना बस मेरे पास यहाँ पे जग था तो मैंने फटाफट से बना के ऑरेंज जूस, इससे बड़े अच्छे बन जाते हैं और ना मतलब सही टेस्ट होता है, फ्रेश फ्रेश जूस पीने का मज़ा भी आता है। आज वैसे हमने इसमें बर्फ़ नहीं डाली थी, अगर आप लोग चाहें तो बर्फ़ भी डाल सकते हैं। बस यहाँ पे ऑरेंज जूस बना के उसमें थोड़ा सा नमक डाल के उस मतलब नमक जो है टेस्ट को स्टेबल करने के लिए डाल के तो मैं रख लूँगी। वैसे आप लोगों की रमज़ान में Aftar में क्या रूटीन है, आप लोग मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। बस यहाँ पे मैं ऑरेंज जूस जो था वो बन चुका था। अच्छा जी, अफ़तारी में हमारी ये रूटीन होती है कि मैं और भाभी जो है वो मिलजुल के सारे काम कर लेते हैं। ऐसे नहीं होता कि सारे काम मैंने ही करने हैं या भाभी ने करने हैं, इस तरह नहीं होता। हेल्पर जो है वो मेरे और भाभी के उठने से पहले जो है ना वो सारे काम शाम करके चली जाती है और हम सारा किचन को मैनेज कर लेते हैं। बस यहाँ पे फिर मैंने ऑरेंज जूस और यहाँ पे दूसरी साइड पे मैंने जो है वो स्ट्रॉबेरी मिल्क शेक भी बना लिया था। भाई हमारे घर के बहुत नखरे हैं, किसी को कुछ चाहिए, किसी को कुछ चाहिए। तो अफ़तारी के साथ साथ जो है ना वो रात के खाने की भी तैयारी हो रही थी। यहाँ पे बस रात को ना रात के खाने में मैंने आलू और कीमे वाले जो थे वो चावल बनाए थे और साथ में ना सहरी के लिए भी सालन चाहिए था, तो फिर आलू मटर आलू मटर का सालन बना लिया था। और कुछ मैंने नगट्स फ्राई किए, फिर आलू के पकौड़े बनाए, रोल मतलब जो मैंने बना के फ्रीज़ किए हुए थे उनको फ्राई कर लिया। और जो कुछ समोसे वगैरह मैंने बना के फ्रीज़ किए हुए हैं तो मतलब जिसको जो खाना होता है ना वो हम बना के तो कर लेते हैं। पंजाबी में हम तो इसको dahi bhallay कहते हैं या कुछ लोग दही बड़े या कुछ भी कह लेते हैं, हम इसको dahi bhallay कहते हैं। हमारे घर में तीस दिन dahi bhallay ज़रूर बनते हैं, चाहे एक बाउल के करीब बने। हमारे घर में एक्चुअली मतलब वो पूरा साल ही सिर्फ ध्यान नहीं जाता, पर रमज़ान जब आता है तो फिर तो ना dahi bhallay तो हमारे घर में ज़रूरी हैं। और ये हर घर में मुझे तो लगता है कि हर घर में पकौड़े ज़रूर हैं। मुझे लगता है कि हम हम हमारे ऊपर ना रोज़े नहीं फ़र्ज़, पकौड़े फ़र्ज़ किए गए हैं। मतलब हर Aftar में, Aftar की टेबल पे, हर Aftar के दस्तरखान पे dahi सॉरी dahi bhallay और पकौड़े तो ये ज़रूरी हैं। बस यहाँ पे सारा काम जो है वो साथ साथ चलता गया और मैं यहाँ पे जो है ना पकौड़ों का सामान बना रही हूँ और दूसरी साइड पे यहाँ पे आज मेरा मैंने मतलब पहले फ्रूट चाट बना के थोड़ा सा रख लिया था। मैंने कहा चलो थोड़ा थोड़ा फ्रूट्स जो है ना वैसे भी कट करके रख लेती हूँ। वैसे मेरी रमज़ान में बड़ी अच्छी रूटीन होती है कि मैं ज़्यादा टाइम सेविंग वाली चीज़ें वगैरह बना के तो मैं रखती हूँ ताकि इबादत में भी ज़्यादा से ज़्यादा टाइम गुज़रे। वैसे मैं मतलब जिस तरह मैंने पहले बताया कि हेल्पर जो है वो सिर्फ़ काम वगैरह करके चली जाती है और मैं और भाभी सिर्फ़ सहरी और अफ़तारी जो है ना वो मैनेज करते हैं, बाकी और कोई काम नहीं करते। इस तरह जो है ना हमारी इबादत में भी ज़रा गुज़र जाता है टाइम। बस यहाँ पे एक प्लेट जो है वो मैंने फ्रूट्स की भी कटिंग कट कर कट कर ली थी और उसके बाद जो है ना उसके बाद जो है ना वो यहाँ पे चावल वगैरह भी बन गए थे और यहाँ पे भाभी जो थी ना वो पकौड़े जो थे वो फ्राई कर रही थी और मैं साथ साथ जो है ना वो टेबल पे चीज़ें रखती जा रही थी। इस तरह से अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मैं और भाभी जो है वो मिल के ही मैनेज कर लेती हैं। इस तरह कोई रोला नहीं होता, तुम करो या तुम करो या तुम करो, इस तरह की चीज़ें हम नहीं करते। और वैसे भी अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह जो हमारी फ़ैमिली है वो Umrah पे गई हुई है, तो अफ़तारी और मतलब कुछ मेंबर्स मेंबर्स जो हैं वो गए हुए हैं Umrah पे, तो इसलिए ना कुछ ज़्यादा करने का मज़ा नहीं आता अफ़तारी वगैरह बनाने का। मतलब करते तो माशाअल्लाह सब कुछ हैं, बट दिल नहीं लगता है। अब चलें खैर अल्लाह ताला ने उनको बुलाया, नेक काम के लिए गए हुए हैं। बस कुछ दिनों में उन्होंने वापस आ जाना और बस यहाँ पे अफ़तारी का टाइम जो है वो होता जा रहा था। वैसे आप लोगों की क्या रूटीन है, किस तरह आप टाइम को मैनेज करते हैं, क्या करते हैं, मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताइए बताइएगा। और हम पता क्या करते हैं, अफ़तारी वगैरह करने के बाद फिर मगरिब की नमाज़ पढ़ने के बाद जो है ना को कोई सात आठ बजे फिर हम खाना खाते हैं। ये मेरी प्लेट थी, मेरी किसी से बनती नहीं, इसलिए मैं साइड में बैठ के खाती हूँ। बस यहाँ पे रात का टाइम है और खाना शाना खाया और इधर ही व्लॉग को एंड कर दूँगी। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।